नमस्कार दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, भाइयों बहनों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो के अंदर। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो, rrb alp के लिए बहुत बड़ा अपडेट आप सबके लिए आ चुका है। भारतीय railway में असिस्टेंट loco pilot की जो वैकेंसी आपकी 5000 प्लस आई थी, उसके अंदर अब वो वैकेंसी इंक्रीज़ कर दी है भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ railway ने, वो अब 18,000 प्लस कर दी है। सोचिए, जो वैकेंसी आपको मैंने फरवरी में 2024 के ईयर में बताई थी इस साल, उसी के अंदर चेंज हो चुका है। rrb यानी भारतीय railway, जो Indian Railway के अंदर rrb है, यानी कि आप लोगों का जो, अ, railway का एक अलग से बोर्ड है जिसको आप बोलते हो railway recruitment board rrb। इसने करा यह है कि आज कल के दिन में 18 तारीख को इवनिंग में एक नोटिस आउट किया है, जिसके अंदर वो railway ये बोल रहा है कि अब जो हम 5000 यानी 5000 लोगों की वैकेंसी पर alp रिक्रूट कर रहे थे, वो अब उन्होंने 18,500 प्लस कर दिए हैं। बिल्कुल आपने सही सुना है। अगर आप केरला से, कर्नाटका से, असम से, bihar से, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब या देश के किसी भी एरिया से हो भारत में, तो आपके लिए इससे ज़्यादा खास वीडियो नहीं हो सकती है, क्योंकि rrb alp यानी कि जो आपकी Indian Railway ALP के अंदर रिक्रूटमेंट कर रहा था, rrb इसके अंदर alp की पोस्ट पर, वो पहले 5000 लोगों को रिक्रूट कर रहा था, 5000, अ, अ, समथिंग वैकेंसीज पहले थी, और अब उसने उस वैकेंसी को इंक्रीज़ कर दिया है, 3 टाइम्स इंक्रीज़ कर दिया है। वो 18,500 प्लस लोगों को अब रिक्रूट करेगा। जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, 18,799 वैकेंसीज अब कर दी हैं। लेकिन मुझे एक चीज़ और लगता है, railway को इधर एक चीज़ अपनी उसको गलती सुधारनी चाहिए, भारतीय railway को या फिर मिनिस्ट्री ऑफ railway को भारत देश के अंदर एक अपनी जो है इधर मिस्टेक सुधारनी चाहिए कि आप लोगों को फॉर्म रीओपन करना चाहिए। अभी वैसे इसका एग्ज़ाम का अगर मैं बात करूँ तो इसका एग्ज़ाम भी हुआ है नहीं हुआ है, तो वो भी मैं आपको बताया था। एग्ज़ाम नोटिफाई लेटर है, मतलब अभी तक alp का एक भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, मतलब एक भी फेज़ का एग्ज़ाम alp का अभी तक नहीं लिया गया है। आपको याद है कि आपका फॉर्म फरवरी, इसी साल फरवरी में लिया गया था, साथ साथ मई में इन्होंने फ़ीस की लास्ट डेट रखी थी, यानी आपको फॉर्म भरने का समय एक अच्छा खासा मिला था। लेकिन इसके अंदर एडिट, एडिट का ऑप्शन भी आपको मिला था फॉर्म के अंदर। इसके साथ साथ एग्ज़ाम की डेट अभी तक नोटिफाई नहीं हुई है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बोला था कि आपकी जब तक न्यू गवर्नमेंट नहीं आएगी तब तक alp के जो एग्ज़ाम है वो नहीं होंगे, क्योंकि आपको भी पता था कि india कंट्री में लोकसभा इलेक्शन था, कहीं पता लगे पिछली गवर्नमेंट वाले लोगों ने कह दिया कि हम ये वैकेंसी निकाल दे रहे हैं, फॉर्म भरवा रहे हैं, आपका एग्ज़ाम ले लेंगे। अगर वो कोई डेट दे देते तो उनको परेशानी ये आती कि मान लो उनकी गवर्नमेंट नहीं आती, किसी और की आ जाती, कोई और नए मिनिस्टर होते तो फिर अलग से फिर और कोई अलग ही सीन होता, वैकेंसियों का अलग झंझट पड़ जाता।
और वैकेंसियों में भी नंबर्स में चेंज देखने को मिलता। इसके साथ साथ फॉर्म की डेट्स और एग्ज़ाम डेट्स में चेंज हो जाते। लेकिन अब आप इतना समझिए कि पिछले गवर्नमेंट वाले लोग ही इस बार की गवर्नमेंट में आपके india में पहुँचे हैं, यानी कि आप लोगों के लिए जो पहले था वही रहेगा। मतलब कि आपकी जो पहले वैकेंसी 5000 थी, अब वो 18,700 प्लस हो गई है Indian Railway में। आप केरला, कर्नाटका, bihar, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना, पूरे india के किसी भी एरिया से हो, आपके लिए एक अच्छी बात यह हो गई है कि यहाँ पर जो 5000 वैकेंसीज थी अब वो 18,799 हो गई हैं, यानी लगभग लगभग 3 टाइम से ज़्यादा हो चुकी हैं alp के अंदर vacancy. Government of India officially इसको मिनिस्ट्री ऑफ railway कंफर्म कर चुका है, इसको उनके द्वारा नोटिस आ चुका है। तो वही आपके लिए इस वीडियो में है। alp की प्रिपरेशन के लिए आप इसी चैनल से जुड़ सकते हो, आपको alp की प्रिपरेशन मिल जाएगी। वैसे तो loco pilot आप डायरेक्ट बनते नहीं हो, आपको alp के बाद आप वहाँ से पहुँचते हो loco pilot में। तो आप पूरे india देश में कहीं से भी हो, पूरे भारत के किसी भी एरिया से हो, आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आपको वैकेंसी इंक्रीज़ हो गया है। लेकिन इसमें देखो गलती क्या है, इसमें नुकसान होगा काफ़ी लोगों का। नुकसान ये होगा कि आपने फॉर्म ले लिए और आप वैकेंसी आप अब बढ़ा रहे हो, तो इसमें नुकसान ये हो जाएगा जिन लोगों ने फॉर्म छोड़े थे ये सोच के कि वैकेंसियाँ कम है, 5000 है, जैसे कि उन्होंने देखा था कि 2024 से पहले 2018 में वैकेंसी आई थी और उसके बाद ये इतने टाइम बाद आई है और उसमें भी कम आई है, फिर ये सोच के लोगों ने हो सकता है फॉर्म ना डाले हो कि यार वैकेंसियाँ कम है, कौन ले फॉर्म, कौन भरे फॉर्म। कुछ लोग ये भी सोचते हैं इसके अंदर कि चलो फॉर्म भर देते हैं, कम तो कम ही सही, अभी आने वाले समय में पता नहीं है कि ये लोग 25 में निकालेंगे वैकेंसी, नहीं निकालेंगे। तो ये सोचते हुए लोगों ने ऐसा किया होगा कि लोगों ने फॉर्म डाल दिए होंगे। लेकिन हमें लग रहा है कि यहाँ पर काफ़ी ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस फॉर्म को छोड़ा है, जिसके लिए railway को एक बार सोचकर बीच में जून के अंदर, अभी जून के अंदर या जुलाई में फॉर्म आउट करना चाहिए लोगों के लिए दोबारा ऑनलाइन में। देखिए ऑनलाइन में फॉर्म है, आपके पास डेटा आ जाएगा लोगों का कि किस किस ने फॉर्म भरा, फिर आप एग्ज़ाम करा सकते हैं, सेंटरों की संख्या और बढ़वा के india देश में आसानी से इसका इस एग्ज़ाम को करवा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको रीओपन करना चाहिए फॉर्म को, Indian Railway को रीओपन फॉर्म करना चाहिए लोगों के लिए, क्योंकि आपने वैकेंसी डायरेक्ट 5000 से 18,000 प्लस करी, यानी डायरेक्ट उसका 3 टाइम जंप किया है और ये एक अनएक्सपेक्टेड था। हालाँकि अनएक्स वैसे तो हमें एक्सपेक्टेड था ही कि वैकेंसी इंक्रीज़ होंगी। अब तो देखिए, अब तो इनकी न्यू गवर्नमेंट फॉर्मेशन हो गया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये लोग वैकेंसी इंक्रीज़ करने ही वाले थे। जिन लोगों ने ये सोच के फॉर्म छोड़ा था कि वैकेंसियाँ कम है, वो यहाँ पर नुकसान में आ गए, क्योंकि उन लोगों को ये नहीं पता कि भाई हमें इतना कंफर्म्ड था कि न्यू गवर्नमेंट बनते ही railway यहाँ पर वैकेंसियाँ बढ़ा देगा alp का। वही हुआ है। मैंने नोटिफिकेशन के समय पर भी फरवरी में भी, इसी साल फरवरी में मैंने आपको ये बोला था फरवरी में कि भाई तैयार रहना, इसमें वैकेंसियाँ बढ़ेंगी, तो फॉर्म जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा डालना।
जिससे कि आपको चांस मिल सके alp बनने का। alp होता है असिस्टेंट loco pilot, जो भारतीय railway की ट्रेनें चला रहे लोग हैं, पायलट जो लोग हैं उन वही पोस्ट होती है, लेकिन वो पोस्ट आपको शुरू में नहीं मिलती है, आपको कुछ साल वर्किंग करना होता है वहाँ पर एक alp के तौर पर आप उसको सीख रहे होते हैं और फिर कुछ समय बाद आपको एक loco pilot बना दिया जाता है। आप कहोगे डायरेक्ट loco pilot बना दो, क्या इतना झमेला कर रहे हो, क्या इतना हमें परेशान कर रहे हो, पहले alp बनाओगे फिर एलपी बनाओगे। तो भाई ये इनका एक प्रोसेस है, मेरे हिसाब से इनको काफ़ी जल्दी करना चाहिए, direct L loco pilot recruit करना चाहिए। मतलब कि कुछ महीने की ट्रेनिंग, कुछ महीने alp पे जाएगा और फिर वो डायरेक्ट alp बने, वो जल्द से जल्द करें। आप लोग क्या कर रहे हो कि कुछ साल पहले वो alp रहे फिर एलपी बने, मतलब इतना सारा जानबूझ के इसके अंदर पूरा ना कॉम्प्लेक्स बना दिया सिस्टम, जिससे कि लोग कन्फ्यूज़ हो जाएँ। ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम मत बनाओ, ठीक है, लोगों को साफ साफ एक सिस्टम बनाओ, लोगों को डायरेक्ट alp का पोस्ट दो। इस तरीके का भी प्रोसेस तुम लोग चला सकते थे, लेकिन तुम लोगों ने alp वाला बीच में एक पोस्ट डाल दिया, जिससे कि लोग डायरेक्ट पायलट नहीं बन पा रहे हैं, लोगों को बड़ा सफ़र करना पड़ रहा है। बेसिकली उनको काफ़ी महीने पहले alp रहना पड़ रहा है, फिर जाके उनको पायलट बनाया जाता है। ये एक समस्या है लोगों के साथ। आपको डायरेक्ट एलपी बनाना चाहिए उनको, आप डायरेक्ट loco pilot बनाओ, कुछ महीने alp और फिर डायरेक्ट पायलट आप बना सकते हो। लेकिन ऐसा आप करोगे नहीं, मुझे पता है, लेकिन आपको करना चाहिए, ठीक है। लोगों के काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जिनको डायरेक्ट एलपी बनना होता है। मैंने बहुत सा ऐसा सुना भी था, बहुत से रिव्यूज़ भी देखे काफ़ी बार वीडियोज़ पे, लोगों के अलग अलग वीडियोज़ पे, जिसमें उन्होंने ये कहा कि यार हमें loco pilot डायरेक्ट बनाया जाए, बट ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि सिस्टमेटिक वे में इनको alp बनाना है सबसे पहले। तो उसका एक टाइम पीरियड आप कम कर सकते हो जिससे कि लोग जल्द से जल्द alp बन जाए, क्योंकि रिटायरमेंट टाइम में आपको भी पता है कि आप उसी एक फिक्स्ड टाइम में रिटायर करोगे उस उस पर्सन को, तो उस हिसाब से आपको जल्द से जल्द इस चीज़ को प्रोसेस को लगाना चाहिए। मतलब alp और तुरंत एलपी बनाने का एक प्रोसेस बनाना चाहिए इसके अंदर, जिससे लोगों का फ़ायदा हो जाए, ठीक है। तो मेरे पास अभी तीन से चार आपके लिए वेबसाइट के अलग अलग टैब खोले हुए हैं, वहाँ से मैं आपको डिस्कस कर दे, दे देता हूँ। और मैं ऐसा एक्सपेक्टेशन करता हूँ गवर्नमेंट ऑफ india से या ministry of gover ministry of railway Bharat देश से कि वो लोग बाहर लोगों के लिए सोचते हुए इसका फॉर्म रीओपन करें, क्योंकि उनको पता है कि वो लोग 5000 वैकेंसी से डायरेक्ट 18,000 प्लस कर गए हैं, यानी ये थ्री टाइम्स का भी बहुत ज़्यादा है। अगर आप एटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड हैं, आप मान लो इसको एटीन नाइनटीन थाउजेंड आप मानते हो, और इसमें से अगर आप सिक्स थाउजेंड आप लेस कर देते हो तो आपको मिलता है तेरह तेरह हज़ार एक नंबर मिलेगा, ठीक है। नाइनटीन थाउजेंड ये नंबर्स जो है ना, ये एक्चुअल में लोगों की वैकेंसियाँ हैं। तो आप इसको देखिए तो नाइनटीन थाउजेंड लोगों को इसमें वैकेंसी मिल रही है, तो आप नाइनटीन थाउजेंड में से अगर सिक्स थाउजेंड माइनस करते हैं तो आपको मिलता है थर्टीन थाउजेंड, यानी सोचिए कि तेरह हज़ार और लोग alp बनेंगे। इसमें मेरे को पता लगा कि कल परसों एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ है या इंसिडेंट हुआ है वेस्ट बंगाल स्टेट के अंदर, india कंट्री के वेस्ट बंगाल एक राज्य है, वहाँ पर एक इशू हुआ है, वहाँ पर एक इंसिडेंट हो गया है रेल ट्रेन का। उसके चक्कर में मेरे को पता लगा कि उसके बाद गवर्नमेंट जो india गवर्नमेंट में जो मिनिस्टर मिनिस्टर ऑफ railway हैं उन्होंने या उनके जो बड़े ऑफिसर्स हैं उन लोगों ने मेनली तय करा इसके अंदर कि भाई हमें alp की पोस्ट बढ़ा देनी चाहिए, इस वजह से उन्होंने इतनी बढ़ा दी। ये तो ठीक है, लेकिन आप alp और एलपी का जो डिफरेंस है उसके अंदर आप टाइम पीरियड कम रखिए, जिससे कि जल्द से जल्द लोग alp के बाद एलपी बन जाए। मतलब कि ट्रेनिंग पीरियड कम होना चाहिए आपका, मतलब इतना ज़्यादा लंबा alp का प्रोसेस नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर उसका सारा समय alp में निकलेगा, वो लोग एक एलपी की लाइफ, एक loco pilot की लाइफ वो एंजॉय कम कर पाएगा, ठीक है। हाँ, हालांकि आपको ट्रेंड इस तरीके से करना चाहिए alp को कि वो अच्छे से चलाए, ये ट्रेन इंसिडेंट वगैरह आप रोक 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 सकें, ऐसा आप कर सकते हो। हमें पता ये लगा कि भारतीय railway में बहुत सारे कम लोग ले रखे हैं railway में, कुछ लोगों से तो पायलट बना रखा है उनको, उनसे ओवर टाइम करवा के उनको फिर ट्रेनें दी जा रही। ऐसा सीन भी मैंने सुना है india कंट्री में हो रहा है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि वर्क फोर्स कम है, railway में लोग रिक्रूट नहीं कर रहे ये लोग। अब जाके इन्होंने उन्नीस हज़ार लोगों की वैकेंसी दी है alp की। अब ये इसको ऐसा करें कि यहाँ पर 25 जून के आसपास या उसके बाद में कभी ये railway द्वारा फॉर्म खोलें लोगों के लिए, जिससे कि ये लोग फॉर्म खोलते हैं तो जो नए लोग हैं उनको ऑप्शन मिलेगा, उनको फॉर्म भरने का चांस मिलेगा। मुझे लगता है कहीं ऐसा ना हो कि इसके चक्कर में लोग रोडों पर चले जाएं, रोडों पर, रोडों, रोड्स, रोड्स पर जाकर प्रोटेस्ट वगैरह ना करने चालू कर दे। india, india कंट्री के अलग-अलग एरियाओं में अगर लोगों ने ये सोच के प्रोटेस्ट चालू कर दिया, देखिए ये मैं आपके अंदर ये नहीं भर रहा कि यार ये तो आपके साथ गलत हुआ, एक्चुअल में अच्छा हुआ है। 5000 वैकेंसी को डायरेक्ट उन्होंने 19,000 किया है, लगभग 4 टाइम्स के आसपास है, थ्री, थ्री पॉइंट फोर टाइम्स के आसपास है जो पिछली वैकेंसी थी। लेकिन इन्होंने कंफर्म नहीं किया था। अब आपको भी पता है जब आपकी वैकेंसी आती है तो उसमें टेंटेटिव वर्ड लिखा होता है, तो वो तो कह देंगे कि हमने उसमें टेंटेटिव लिखा था, तो आपने कैसे मान लिया कि ये फाइनल है और आपने फॉर्म नहीं भरा। हम वो भी समझते हैं, लेकिन आप ये समझिए कि अगर इन्होंने एक चांस आपको दे दिया बीच में फॉर्म भरने का, तो आप फॉर्म ज़रूर डालना, क्योंकि इसके अंदर आपका फ़ायदा हो सकता है। हो सकता है ये वैकेंसी और आगे बढ़ जाए, क्योंकि जब तक लोगों की ज्वाइनिंग नहीं हो जाती किसी भी विभाग में, चाहे कहीं आपका सरकारी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफिस में निकल रही हो वैकेंसी या फिर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन निकालता हो कोई भी वैकेंसी, और जब तक वो लोगों का इंटरव्यू ले ले, एग्ज़ाम ले ले, सारे प्रोसेस करके जब तक वो अपॉइंट ना कर ले, ज्वाइनिंग ना दे दे, तब तक वैकेंसियों के नंबर्स में चेंज मैंने हर बार देखा है, हर जगह देखा है। मैंने ssc में देखा, यूपीएससी में तो नहीं देखा, ssc में देखा, और भी बहुत जगह देखा मैंने जहाँ पर ऐसा रहा है कि जो वैकेंसी दी गई है, चाहे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन दे रहा हो, प्राइवेट दे रहा हो, वो जब तक लोगों को ज्वाइनिंग ना दे दे उसके नंबर्स चेंज हो सकते हैं, क्योंकि वो कह देगा कि हमने अभी तक लोगों को ज्वाइनिंग दी नहीं है, और ज्वाइनिंग दी तब पता लगता है एक्चुअल नंबर कि कितने लोगों को वैकेंसी मिली है। तो ये चीज़ भी हमने देखी है कई बार, तो मैं वही कह रहा हूँ। तो भारतीय railway अब 5000 से डायरेक्ट 19,000 प्लस वैकेंसी कर गया है, मतलब 19,000 से तो कम है, 19,000 अप्रॉक्स आप इसको ले सकते हो। हाँ, आप रिक्रूट होते होते आपका 19,000 नंबर जा सकता है। अभी 18,800 वैकेंसीज आपकी भारतीय railway ALP में दे रहा है, यानी असिस्टेंट loco pilot. इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता।
आपका फॉर्म तो बंद हो गया है, अब एक एग्ज़ाम होना है आप लोगों का। और ये जो आपसे ALP के 500 रुपीज़ लिए थे, आपको याद हो तो 400 आपको रिटर्न भी आएंगे। आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो 400 इसमें रिटर्न है। एस सी, एस टी और पी एच वालों के दो सौ रुपये रिटर्न है, इसके अंदर फिफ्टी रुपीज़ उनके रख लिए जाएंगे, railway रख लेगा। और जितनी महिलाएं हैं, चाहे आप जनरल की महिला हो, ओबीसी या किसी भी वर्ग की महिला हो, आपके भी पचास रुपये रखेगा railway और बाकी दो सौ रुपये आपको रिटर्न करेगा। ये भी कन्फर्म था railway द्वारा, ठीक है। ये पहले से ही नोटिफिकेशन में था। आप उस चीज़ को पढ़ते हो तो अच्छी बात है, उसमें आप पढ़िए, समझिए कि railway इस तरीके का प्रोसेस आप लोगों के लिए लगाता है और railway ने ये चीज़ आपके लिए करी है। तो हमारे सामने देखो Result India डॉट इन एक वेबसाइट है, उसके अलावा rrb हमारे पास मुंबई की वेबसाइट है। rrb आपको पता है रेल, railway रिक्रूटमेंट बोर्ड है, जो भारत देश के अलग-अलग रीजनल जो आपका अलग-अलग एरिया है, बेसिकली मुंबई है, अजमेर है या भोपाल है या दिल्ली है, इन्होंने अपने अपने एक rrb खोल रखे हैं railway ऑपरेट करने के लिए, जो railway के अंदर रिक्रूट करेंगे जब ये लोग आप लोगों को, तो उसके लिए इन्होंने बोर्ड बना रखा है railway रिक्रूटमेंट बोर्ड। मतलब कि railway के अंदर जॉब देने के लिए हमने एक rrb बना रखे हैं अलग-अलग देश के अलग-अलग एरियाओं में, लगभग पंद्रह से सोलह बना रखे हैं। उनकी मदद से ही आपकी रिक्रूटमेंट होकर आप railway में पहुंच जाते हैं। ये सीन होता है। अभी एक चीज़ और बता दूं, भारतीय railway में दो तरह से वैकेंसी आती है, एक तो rrb निकालता है, एक rrc निकालता है। railway रिक्रूटमेंट सेल होता है, railway रिक्रूटमेंट बोर्ड होता है। Most of the vacancy RRB देता है, least of the vacancies RRC देता है। तो rrb Mumbai के वेबसाइट पे आपको आना होगा। इंपॉर्टेंट मैसेज में मत जाना, आप यहाँ पर डायरेक्ट alp पोस्ट वाले नोटिस में जाना, क्योंकि यहीं से आपको वो नोटिस मिलेगा जो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। वैसे आप डायरेक्ट एक मेन ऑफिशियल वेबसाइट, जो मेन इनकी वेबसाइट है Indian Railway की, जो rrb के सारे कंबाइंड लिंक प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पे आपको आना है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, आपके एरियाओं में जैसे गुजरात राज्य के अहमदाबाद से, राजस्थान के अजमेर और इलाहाबाद, इस इलाहाबाद यूपी के, बेंगलोर आपको पता है, उसके अलावा भोपाल मध्य प्रदेश के, और इस तरीके से आप लिस्ट देखते हो तो भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, मतलब इन्होंने हर एक स्टेट के वहाँ पर अपना एक एक rrb खोल रखा है, जिससे कि वहाँ के railway के railway के अंदर रिक्रूटमेंट कर ली जाती है उस बोर्ड द्वारा। उसके अंदर बड़े-बड़े ऑफिसर्स होते हैं जो इसका रिक्रूटमेंट आसानी से करवा डालते हैं। तो वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम एक जगह है, सिलीगुड़ी है, और सिकंदराबाद, रांची और पटना और मुजफ्फरपुर और मुंबई और कोलकाता, जम्मू, इन जगहों पे इन्होंने अपने rrb खोले हुए हैं। तो वहीं से आप इनके वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुंच सकते हैं और वहां पर भी आपको ये नोटिस दिख जाएगा जो वैकेंसी इंक्रीमेंट का है। आप अगर मुंबई rrb Mumbai के वेबसाइट पर आते हो, ये मुंबई बेसिकली जो आपका india कंट्री का महाराष्ट्र स्टेट है, वहाँ पर एक एरिया है मुंबई, और वहाँ से आप देखते हो तो उसका एक rrb वेबसाइट क्रिएटेड है। उसमें आपको alp पोस्ट पर टिक करना होगा। तो जैसे ही आप alp पोस्ट पर टिक करते हो तो आपको इस तरीके से दिखता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस तरीके से आप alp पे जैसे ही टिक करते हो आपको इस तरीके का ऑप्शन दिख जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको याद हो तो सत्रह मई को एक लास्ट आपका नोटिस आया था RRB ALP Indian railway का, जिसके अंदर वो आपको ये कह रहा था कि आप एसेस कर सकते हो अपने uploading proper passport size photograph पर और सिग्नेचर पर। वो उन्होंने मई के महीने में एक नोटिस दिया था, ठीक है। अगर कोई ये पूछे कि एग्ज़ाम डेट क्या थी इन लोगों की, तो एग्ज़ाम डेट अभी तक नहीं आई है। rrb ने अभी तक alp के एग्ज़ाम की डेट को नहीं दिया है। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, तो ये देखिए, तो इस नोटिस को आप ध्यान से पढ़िए। इसमें अभी तक ये नहीं लिखा है कि rrb, Indian railway ALP का एग्ज़ाम कब लेगा। मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जुलाई में अगर इन्होंने फॉर्म ओपन किए दोबारा तो आपका अगस्त में एग्ज़ाम कंफर्म्ड है होना। अगस्त में एग्ज़ाम इसमें पहला फेज़ होगा। अब पहले टीयर के बाद, पहला टीयर अगस्त में हो गया और उसके बाद अक्टूबर के करीब करीब इसमें दूसरा सेकंड स्टेज एग्ज़ाम होगा। इसके एग्ज़ाम का प्रोसेस, जो इसका सिलेबस है और एग्ज़ाम में टॉपिक्स हैं, उसके लिए मैंने नोटिफिकेशन वीडियो alp वालों को दिया था जो मार्च महीने में था, उसको आप चेक करिए, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। आज ही की डेट में एक नोटिस आया है regarding enhancement of vacancies ALP की वैकेंसियों के अंदर। आप इसको ऐसे टिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से ये वन पेज का एक नोटिस आ जाता है। तो इस तरीके से आप इस नोटिस को पढ़ सकते हो। इस नोटिस में यही लिखा है, railway क्लियर बोल रहा है कि ये जो वैकेंसियाँ हैं ये हमने अब इंक्रीज़ कर दी हैं आप लोगों के लिए। वो एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। आप चाहे केरला, कर्नाटका, bihar, यूपी, पूरे india के किसी भी एरिया से हो सकते हो, सभी के लिए वैकेंसी इंक्रीज़ हो चुकी है, ठीक है। एक यहाँ पर Result India Website है, इनके द्वारा भी इस चीज़ को रेडी किया है इन्होंने, वो भी आप पढ़ सकते हैं। थ्री ईयर रिलैक्सेशन आपको मिला था, सारे ए एल पीज़ को मिला था मैक्सिमम एज के अंदर, because of Covid nineteen, एक वायरस था, उसके चक्कर में सभी को रिलैक्सेशन दे दिया गया, वो चीज़ आप जानते ही हो, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट इसमें दिखा देता हूँ, जो rrb ने कल एक नोट, आज जो नोटिस दिया है वो ये है कि इन्होंने बोला है कि हमने जो alp की वैकेंसी दी थी पहले 5690 थी और अब ये वैकेंसी इन्होंने कर दी है। हमने देखा undertaken review of additional demand reviewed received from zonal railways, मतलब जो आपके इंडियन रे, Indian Railway में यानी भारतीय रेल के अंदर जो अलग-अलग जोन वाइज एरिया है वहाँ से इनको एक डिमांड मिली, एडिशनल डिमांड मिली, रिसीव्ड हुई वहाँ से कि वैकेंसी जो है ना alp की स्टैंड अनहेंस्ड उनको बढ़ाया जाए। तो जैसे इनको जोनल रेलवेज़ मतलब कि पूरे देश भर के पूरे railway के जितने एरिया ऑपरेट करते हैं railway में, भारतीय railway में, उन्होंने जोन वाइज अपनी तरफ से डेटा दिया इनको मिनिस्ट्री ऑफ railway को कि यहाँ यहाँ पर इतनी वैकेंसियाँ खाली हैं। तो उससे पता लगा कि वैकेंसी अब जो है पाँच हज़ार छः सौ नहीं, अब वो अट्ठारह हज़ार आठ सौ होंगी। ये वैकेंसी का नंबर इस वजह से इंक्रीज़ हो गया। मतलब सोचिए कि जो रोज़गार है या जो बेरोज़गारी दूर होने वाली बात है या वैकेंसियाँ जॉब मिलने वाली बात आपके लिए अच्छी हो गई है। एकदम से पाँच हज़ार वैकेंसी डायरेक्ट उन्नीस हज़ार हो गई, यानी आप समझिए कि ये थ्री टाइम्स हैं, ठीक है। आप अगर छः छः हज़ार का भी थ्री टाइम्स करते हो तो अट्ठारह हज़ार आपको मिलता है, ये उससे भी ज़्यादा है। और मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ, ये फाइनल जब तक आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी ये ट्वेंटी थाउजेंड प्लस हो जाएगी ऑलमोस्ट ये सारी हो जाएंगी आराम से। बीस हज़ार लोगों को आप मान सकते हो इसके अंदर वैकेंसी मिलेगी जब तक आपकी ज्वाइनिंग होगी तब तक। नेसेसरी नोटिस जो है इसके हिसाब से जो है RRB wise community wise breakup of vacancy shall be displayed on website subsequently. तो opportunity will also be given to existing candidate to revise their choice of RRB once detail are published. Candidate should keep visiting the website for further notice in this regard. तो अब देखिए इन्होंने कितना क्लियर कहा है। अब आप में से काफ़ी ऐसे लोग होंगे जो ये कह रहे होंगे कि यार ये वैकेंसी जो इन्होंने अब इंक्रीज़ करी है वो किस किस rrb में कितनी करी है, उसका नोटिस भी दे दिया गया है भारतीय railway द्वारा। तो वो भी मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ कि किस किस rrb में कितनी वैकेंसी बढ़ी है, क्योंकि आपको पता है जब आप अपना alp का फॉर्म भर रहे थे तो आपने वहाँ पर एक rrb चूज़ करा होगा कि किस rrb में आपको वैकेंसी लेनी है। तो अब आप सोचोगे कि यार अब इन्होंने वैकेंसी बढ़ा दी तो हमें तो इसके अंदर जो है प्रेफरेंस रखने का मौका मिलना चाहिए कि हमें कौन से rrb में अपना फॉर्म डालना है। तो उसके लिए भी आप रिवाइज़ कर सकते हो अपने देयर चॉइस ऑफ rrb। अपने rrb के चॉइस को रिवाइज़ करने की अपॉर्चुनिटी सभी को मिलेगी जिन भी लोगों ने फॉर्म भरा हुआ है, क्योंकि इनका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है। तो आपको rrb रिवाइज़ करने का ऑप्शन मिलेगा। रिवाइज़ मतलब उसको चेंज करने का ऑप्शन सभी को मिलेगा। और बाकी चीज़ों के लिए आप सभी को rrb की वेबसाइट को देखते रहना है। मैं आपसे मैं आपसे यही कहूँगा, RRB Mumbai की वेबसाइट देखते हो तो वहाँ पे सारे अपडेट मिल जाते हैं। बाकी आप अपने अलग-अलग एरियाओं वाली rrb की वेबसाइट को देखते रहो। railway रिक्रूटमेंट बोर्ड की अलग-अलग वेबसाइट हैं, पंद्रह से सोलह वेबसाइट्स हैं, उन सभी को चेक करते रहें। जिसके भी rrb पे आप वैकेंसी लोगे उसको तो ज़रूर चेक करो, वहाँ से सारा कुछ मिलेगा। आपको बता दूँ rrb के जो चेयरमैन हैं उनके द्वारा ये नोटिस आज के डेट में है, यानी कि बिल्कुल एक नया नोटिस है जो आज ही निकाला गया है। आज उन्नीस जून है और आज ये नोटिस आ चुका है। इसके अंदर इन्होंने फॉर्म ओपनिंग की डेट नहीं रखी है और मुझे लगता है कि जुलाई में और हो, अगर आप लोगों के लिए हुआ तो आप ये फॉर्म ओपन हो सकता है। तो आप ऐसा करें, rrb के वेबसाइट्स को देखते रहें, हो सकता है कि आपके लिए दस से पंद्रह दिन में ये फॉर्म दोबारा खोल दिए जाएं, क्योंकि वैकेंसीज आप सोचिए फाइव थाउजेंड से डायरेक्ट नाइनटीन थाउजेंड करीब पहुंच रही हैं। वैकेंसियां इतनी बढ़ गई तो आपको ऑप्शन मिलेगा फॉर्म डालने का नए लोगों को। ये अगर हो जाता है तो बहुत अच्छा सभी के लिए हो जाएगा पूरे देश भर से। इनको ऑनलाइन फॉर्म लेना है तो इस वजह से ये फॉर्म खोल सकते हैं लोगों के लिए, जिससे कि नए लोग फॉर्म डाल दें, ठीक है। अब देखिए इसमें मैं आपको दिखा दूं, एक कैलेंडर होता है, एक हर साल एक कैलेंडर होता है कि rrb को कौन कौन से महीने में कौन कौन सी वैकेंसी देनी है। तो इस बार rrb ने तय किया था कि वो मार्च तक alp vacancy देगा, जून तक टेक्नीशियन दे देगा, ये दोनों दे चुका है वो। अभी जुलाई के अंदर वो नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज वाली पोस्ट है जिसमें लेवल चार छः पाँच की सैलरी होती है। ये ग्रेजुएट्स के लिए होती है। अंडर ग्रेजुएट्स मतलब वो जो बेसिकली ट्वेल्थ पास होते हैं उनके लिए भी कुछ नॉन टेक्निकल पोस्ट होती हैं। जूनियर इंजीनियर्स और पैरामेडिकल कैटेगरीज के लिए स्टाफ चाहिए होता है अलग-अलग railway को। तो इस तरीके की वैकेंसियाँ वो अभी बीस दिन बाद निकालेगा, जुलाई की दस तारीख के आसपास इसमें वैकेंसी निकालेगा। तो यहाँ पर वैकेंसियों की संख्या जो होगी वो आराम से दस से बीस हज़ार प्लस होगी, क्योंकि ये एन टी पी सी की वैकेंसी होती है सारी। अक्टूबर से दिसंबर, यानी कि आपके अक्टूबर और नवंबर मंथ में इसी ईयर में मैं आपको क्लियर कर दूं, लेवल वन की जितनी भी पोस्टें हैं, मतलब वो वाली पोस्ट जिनके अंदर सबसे कम जिस व्यक्ति को सैलरी मिल रही है भारतीय railway में rrb द्वारा वैकेंसियों के अंदर, तो वो वाली पोस्ट अक्टूबर और नवंबर में इस बार आएगी। साथ साथ मिनिस्ट्रियल पोस्ट होती है इसके अंदर और आइसोलेटेड कैटेगरीज की पोस्ट है, मतलब कि मिनिस्ट्रियल पोस्ट मतलब जो मिनिस्ट्रीज़ के ही ऑफिसर्स हैं, मतलब भारतीय railway की मिनिस्ट्री के अंदर बड़े-बड़े ऑफिसर्स होंगे, तो वो मिनिस्ट्रियल और आइसोलेटेड कैटेगरीज की पोस्ट नवंबर में आएंगी। ये एक बेहतरीन पोस्ट होती है। मैं आपको कह देता हूँ railway के अंदर rrb की बेस्ट पोस्ट जो आती हैं वो alp और टेक्नीशियंस भी बढ़िया हैं, एनटीपीसी की सारी पोस्ट बढ़िया होती हैं और मिनिस्ट्रियल पोस्ट तो ऑलमोस्ट बढ़िया ही होती हैं, क्योंकि उसमें कुछ, अ, राइट्स और पावर्स मिलती हैं मिनिस्ट्रियल पोस्ट के अंदर, तो वो नवंबर में होगी। और जुलाई के महीने में लगभग twenty thousand plus NTPC vacancy almost दे देगा, इतनी तो देगा ही। उसके पास वैसे एक्चुअल में railway, भारतीय railway में, अ, लगभग one two lakh plus vacancies total vacant है। एक्चुअल डेटा बता रहा हूँ, ये इंटरनेट पे भी आप अगर ढूंढते हो कहीं कि भारतीय railway में टोटल वैकेंट वैकेंसियाँ, तो आपको मिलती हैं कि one two two lakh plus vacancies भारतीय railway में खाली हैं। मतलब सोचिए अकेले भारतीय railway के अंदर एक से दो लाख लोगों के लिए जॉब खाली है, लेकिन सरकार के लोगों से वैकेंसी नहीं निकल रही इन लोगों के लिए। मैं आपको क्लियर बता दूं, यहाँ पर ये लोग डेफिनेटली एनटीपीसी की vacancy ten to twenty thousand plus निकालेंगे, जिसके अंदर नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज की पोस्ट होंगी, उसकी पोस्ट आप चेक कर सकते हो। उसकी एक लंबी सी लिस्ट है, वो आप चेक कर सकते हो। एनटीपीसी की सारी पोस्ट की लिस्ट मैं आपको दे दूंगा, तो उससे आप चेक कर सकते हो। ये तो Calendar है, ये मैंने आपको इसलिए दिखाया आपको क्लियर रहे कि आपका alp का फॉर्म मार्च में आया था और आज पाँच महीने हो गए, आपका एग्ज़ाम अगले महीने हो सकता है, अगस्त में एग्ज़ाम होगा। डेफिनेट सी बात है alp का फॉर्म रीओपन हो सकता है नए कैंडिडेट्स के लिए जुलाई मंथ में। ये चांसेस बनते हैं कि alp का फॉर्म जुलाई में खोल देंगे क्योंकि वैकेंसी बढ़ाई है, ऐसा चांस आपके लिए मिल सकता है। अब दूसरा Calendar के बाद आपको देखना है यही चीज़ जो आपका डिटेल्ड वैकेंसी इंक्रीमेंट्स नोटिस है, तो ये कल न्यू दिल्ली ने तैयार किया था, मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ india के rrb ने, मिनिस्ट्री ऑफ railway ने कल न्यू दिल्ली में एक नोटिस तैयार किया था। दिल्ली एक जगह है india कंट्री में, वहाँ पर न्यू दिल्ली एक एरिया है, वहाँ से उन्होंने एक नोटिस रेडी किया था। जनरल मैनेजर ने एक नोटिस रेडी किया, उसमें ये बताया है कि जितने भी जोनल रेलवेज़ हैं उन सब, अ, को एक एप्लीकेशन टाइप लिख के बताई कि जो आपकी एनहेंसमेंट ऑफ वैकेंसीज है alp की, वो अब मैं आपको बता दूं, अब हमारे को जोनल रेलवेज से जो भी नंबर्स मिले हैं तो उसके अनुसार अब ये जो वैकेंसी इन्होंने बताई है वो अब 5600 नहीं होंगी, अब वो 18,799 होंगी, यानी ऑलमोस्ट 18,800 प्लस वैकेंसी अब भारतीय railway इधर आपके लिए कर चुका है। The issue has been examined and it has been decided with the approval of competent authority to enhance ALP vacancies zonal wise. आपको क्लियर बता देता हूँ, सेंट्रल railway के लिए जिन भी लोगों को फॉर्म डालना है तो आपको बता दूँ 500 से वैकेंसी डायरेक्ट 1800 पहुँची है। ईस्टर्न सेंट्रल railway की वैकेंसी फिक्स्ड है। सेम इसी तरीके से आपको क्लियर होता होगा ईस्ट कोस्ट railway. अब आपको कैसे पता लगे कि कौन सा railway कौन, कौन सी rrb कौन से जोन में आती है, ये आप कैसे क्लियर करोगे, मतलब कि बेसिकली किस rrb में कौन कौन सा जोन आता है ये कैसे पता लगे। जैसे आपको पता है कि india कंट्री के अंदर 15 से 16 rrb हैं, ये आप जानते हो, लेकिन railway जोन वाइज भी डिवाइडेड है, जैसे कि central railway, east central railway, east coast railway, eastern railway, north central railway है, नॉर्थ ईस्टर्न railway और north east foreign frontier railway और नॉर्थन railway, इस तरीके से डिवाइडेड है जोन वाइज। तो जोन वाइज आप वैकेंसी इधर चेक कर सकते हो। जल्द ही ये लोग कह रहे हैं कि हम आपको rrb के हिसाब से कि किस rrb में कितनी वैकेंसी वैकेंट है उसकी लिस्ट आपको दे देंगे, फिर आप अपनी प्रेफरेंस को चेंज करना, प्रेफरेंस चेंज कर लेना, आपको ऑप्शन मिल रहा है ये। इसीलिए मैं कहता हूँ चैनल से जुड़ो। जो वैकेंसियाँ होती है, रिक्रूटमेंट वाली चीज़ें होती हैं, उसके अंदर कभी भी कोई भी चेंज आ जाता है तो उसके लिए नोटिस निकाल के वैकेंसी ऑर्गेनाइजेशन हो या वैकेंसी अथॉरिटी हो, वो कभी भी नोटिस दे के कोई भी चेंज ला देती है उसके अंदर। तो वही मैंने कहा था, अब अभी काफ़ी ऐसे लोग हैं जो सोच रहे होंगे चलो ठीक है वैकेंसी बढ़ गई, लेकिन हमें इससे क्या। मैं आपको बता दूं वैकेंसी बढ़ गई, आप तो ये सोच रहे हो कि हमें तो एक सीट सिक्योर करनी है, एक वैकेंसी लेनी है, तो हम तो हमारे को क्या फ़र्क पड़ रहा है वैकेंसी बढ़ गई। ये नहीं सोचना है, क्योंकि कट ऑफ गिरती है जब वैकेंसियाँ बढ़ती हैं, ये एक पहला फ़ायदा मिलता है लोगों को। दूसरी इसके अंदर ये हो जाता है आप लोगों के लिए कि अगर आप rrb रिवाइज़ करते हो नई वैकेंसी की लिस्ट देख के कि किस rrb में अब कितनी वैकेंसियाँ हैं, तो आपने अगर लिस्ट को रिवाइज़ किया अपने, अपने हिसाब से प्रेफरेंस को, तो आपके चांस बढ़ेंगे कि आप रिक्रूट हो जाओगे, अदरवाइज़ वो चांस कम हो जाता है। इसी वजह से जो rrb ने एक नया रिवाइज ऑप्शन आपको दिया है rrb रिवाइज करने का, उसको ज़रूर करना है, उसको मिस नहीं करना है। ये आपके लिए बहुत अच्छी बात हो सकती है। नीचे आप देखो इमीडिएट एक्शन टेकन किया गया है बाय जोनल रेलवेज प्रोसेस करने के लिए revised intent for enhanced vacancies through O, O I R M S in consultations, uh, consultations with RRB Bangalore, who will take necessary action for providing time window for, uh, finalizing the same within a period of 1 week from date of issue of this letter. तो मैं आपको बता दूं rrb बेंगलोर पूरे देश भर से ये फाइनल करेगा कि एक्चुअल में इतनी वैकेंसियां हैं या नहीं। उसको एक महीने, एक हफ्ते का ट-, समय मिला है, उसके पास 5 दिन है, 5 दिन में RRB Bangalore को ये क्लैरिफाई करना है कि आपके पास एक्चुअल में इतनी ही वैकेंसियां हैं, तो वो भी आपका जो RRB बैंगलोर है ये क्लियर करेगा पाँच से छः दिन में, आपको उस वो Indian Railway को ये जवाब देगा। तो opportunity should be given to existing candidates to revise their choice of RRB in view. तो यही चक्कर है कि जो पहले भारतीय railway पाँच हज़ार वैकेंसी दे चुका था, अब वो अट्ठारह हज़ार आठ सौ वैकेंसी कर चुका है एक ट्रेन चलाने वाले पायलट की। और एक चीज़ और बता दूं, जिन भी लोगों को RRB की वैकेंसियों को रिवाइज़ करना है, बेसिकली RRB के जो आपका प्रेफरेंस होता है कि कौन सी RRB में आपको रिक्रूट होना है, तो उसके लिए आप उसको रिवाइज़ कर सकते हैं, उसका ऑप्शन आपको जल्द ही मिलेगा। ये भी जुलाई में होगा, प्रेफरेंस का एक ऑप्शन भी जुलाई में मिलेगा। साथ ही साथ आपको री सबमिशन ऑफ फॉर्म, जो नए लोग हैं उनके लिए रीओपन होगा फॉर्म, आई थिंक मुझे ऐसा लगता है जुलाई में हो जाएगा ये, और अगस्त के आसपास आपका इसमें एग्ज़ाम हो जाएगा। तो विद्याधर शर्मा है इसके अंदर, उनका इसमें सिग्नेचर है, बेसिकली वो डायरेक्टर है ईस्ट जो RRB के अंदर, और उनके द्वारा ये पूरा आपको साइन दिख सकता है। तो मतलब ये नोटिस बिल्कुल करेक्ट है, railway में सही में वैकेंसी 5000 से डायरेक्ट 19,000 हो गई हैं, जो कि पूरे भारतीय लोगों के लिए एक अच्छी बात हो सकती है। आप पूरे भारत में कहीं से भी हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी काम की थी। इसको सेव कर लो, डाउनलोड कर लो, इस वीडियो को अपने पास रख लो, काम के आए, काम आएगी आपके। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो इस वीडियो को, कमेंट में नए टॉपिक बताओ। प्रिपरेशन आपको मैं आज ही दूंगा इसके अंदर, तो उसके लिए आप तैयारी के लिए उस वीडियो को देखो। इसके लिए हम तैयारी करा रहे हैं railway railway वालों के लिए, एक कॉमन सा हमने टॉपिक वाइज एक अलग से हम सारा कंटेंट रेडी करके आपको प्रेजेंट कर देंगे, तो उससे आप तैयारी करके इस एग्ज़ाम को निकाल सकते हैं। बाकी आपके लिए बेस्ट ऑफ लक है, मिलूंगा आपसे जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।